Hello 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 friends, स्वागत है आप सभी का एक नई भर्ती के साथ। सहकारिता बैंक में बिना CET के एग्जाम पास किए हुए ओनली एक एग्जाम आपको पास करना है और आप नौकरी लग सकते हैं। क्या क्या इस नौकरी की खास बातें हैं, क्या क्या इसमें फैसिलिटीज आपको मिलनी है, कितनी आपकी सैलरी होगी, ये सारी बातें हम आगे से आगे करते जाएंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि मैं भी इसी बैंक में कार्यरत हूं, इसलिए मुझे इसकी संपूर्ण जानकारी है। और जो बच्चे ऑफलाइन क्लासेज में पढ़ रहे थे उनको आज से लगभग एक से डेढ़ महीने पहले मैंने बता दिया था कि ऐसी वैकेंसी आएगी, पर चूंकि आचार संहिता बहुत नजदीक आ गई थी, एक दो दिन बचे थे, तो भर्ती को लेकर काफी असमंजस चल रहा था, इसलिए मैंने इस पर कोई वीडियो बनाया नहीं कि भाई कोई वैकेंसी भी नहीं आवे, बच्चे बेवजह गुमराह हो। पर आज इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। कब से इसकी डेट रखी है, क्या इसकी फीस है, आपको फॉर्म भरने से पहले क्या क्या सावधानियां रखनी है, सारी चीजों पर हम लोग आगे से आगे जो वीडियोस बनाते रहेंगे, तो आप बने रहना चैनल पर। नए नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना आप जरूर। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसकी जो पोस्ट आई है वो आई है 635। अब इसमें आपके बैंकिंग असिस्टेंट भी है, इसमें आपके मैनेजर भी है, सीनियर मैनेजर भी है, और क्या क्या एलिजिबिलिटी है, सारी चीजों पर हम लोग बात करेंगे। रही बात CET की, राजस्थान के हर एग्जाम के लिए CET जरूरी होता है, इसमें CET की आपको जरूरत नहीं है। कंप्लीट बताऊंगा मैं नौकरी कैसी है, तो मतलब जबरदस्त नौकरी है। देखो, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि साहब इसमें वैकेंसी जो है वो किस किस पद पर कितनी कितनी है। तो देखो, ये आज ही का कल जो है इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया है छह तारीख को, आज ये वैकेंसी आई है। सीनियर मैनेजर जो है उसका एक पद है, मैनेजर के इक्यासी पद है, कंप्यूटर प्रोग्रामर के पांच पद है, और सबसे ज्यादा मैन जो है वो चार सौ चौरानवे पद, चार सौ चौरानवे पद जो है वो बैंकिंग असिस्टेंट। अच्छा, बैंकिंग असिस्टेंट से मतलब बाबू ही है, बैंकिंग सहायक, हिंदी में इसको सहायक बोलेंगे, लेकिन सहायक से मतलब आप चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी मत समझना। जो यहां जो बैंकिंग असिस्टेंट है वो मतलब जो क्लेरिकल पोस्ट है वो बैंकिंग असिस्टेंट है, ठीक है। तो इस तरीके से कुल मिलाकर आपकी छह सौ पैंतीस पद जो है वो आपके भरे जाएंगे इससे। ये सहकारिता विभाग के अंडर में आता है और Raj CRB Rajasthan dot G O V dot in पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। आपको फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो भाई अट्ठारह दस दो हजार तेईस से लेकर सत्रह ग्यारह दो हजार तेईस तक आप इसके फॉर्म भर सकते हो। यानी अभी आपके पास में मोटे मोटे तौर पे देखा जाए तो दस ग्यारह दिन है, ठीक है। श्राद्ध पक्ष खत्म होते ही आप इसके फॉर्म चालू हो जाएंगे, यूं समझ लीजिए आप। आपको कोई क्वेरी हो तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है।
अब देखो आप, ये कल की डेट में निकाला हुआ है अपेक्स बैंक और various district central cooperative bank. जो सेंट्रल cooperativebound है उनको हम आगे जो है वो ccb से बात करेंगे, ठीक है, ccb बोलेंगे इसको। अब देखो ये ये वैकेंसीज इन्होंने दी हुई है। अगर मैं बात करूं आपको, मैं ये जो पूरी रिक्रूटमेंट जो इसका नोटिस है वो AL Classes YouTube चैनल, वो टेलीग्राम चैनल है, उस पर आपको मिल जाना है, ठीक है। तो ये इस तरीके से पोस्ट वाइज वैकेंसी जो है वो आपको दी हुई है। अगर हम बैंकिंग असिस्टेंट की देखें, भाई मैनेजर्स वगैरह की एक एक दो दो तीन तीन पोस्ट आती है। जनरली कंप्यूटर प्रोग्रामर की जैसे पांच ही पोस्ट है, एक अजमेर में है, एक अलवर में है, पाली में है, सिरोही में है और एक टोंक में है, बाकी सब जगह भरी हुई होंगी या पोस्ट नहीं होगी, ऐसा भी हो सकता है। अब बारी आती है बैंकिंग असिस्टेंट की, ये नॉन टीएसपी की। तो यहां सबसे ज्यादा पोस्ट जो है वो आपको अगर मैं बताऊं तो जैसे एक तो बाड़मेर में अड़तीस पोस्ट है, इसके अलावा मेरे ख्याल से बाड़मेर में ही है सबसे ज्यादा, एक पाली में है अड़तीस पोस्ट, बस ये दो जगह जो है वो अड़तीस अड़तीस पोस्ट है। और बाकी जगह जो है जैसे बाईस हजार, सोलह हजार, बाईस, सोलह, तेरह, चौबीस, बारह, ये इस तरीके से है। हजारों में बात मुझे इसलिए याद आ गई क्योंकि मैं आपको एक चीज बता दूं इसमें कि आप जब भी इसका फॉर्म भरो तो बहुत अलर्ट होके और फिर भरना, क्योंकि यहां जो है ना वो जैसे आपको इसमें दिख रहा है लगभग उनतीस ccb अभी काम कर रही है, उनतीस ccb है और अपेक्स बैंक भी है इसमें। अपेक्स बैंक वो है जो इन सबको लीडर बैंक है इनका, ठीक है, और ये ccb जो है वो इसके अंडर में काम करती है। तो अपेक्स बैंक जो है वो सबसे टॉप बैंक माना जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि नेशनलाइज बैंक जो होते हैं, नेशनलाइज बैंक में हर जगह सैलरी बराबर होती है, सैलरी जो है वो बराबर होती है, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। आप लोग जब भी इसका फॉर्म भरो, मैं आपको प्रेफरेंस के लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा शानदार तरीके से कि किस बैंक में कितनी सैलरी रहेगी, कितना, कौन सा बैंक कितने साल से प्रॉफिट में है, कौन सा बैंक कितने साल से लॉस में है, लॉस पे है तो इससे कर्मचारियों की सैलरी कैसे इफेक्ट होगी। क्योंकि देखो अभी यहां जो समझौता लग रहा है वो पंद्रहवां वेतनमान समझौता लगा हुआ है और सोलहवां जो है वो प्रोसेस में आ गया, ठीक है। इसके संबंध में जो है वो बैंकिंग सहायक विरोध भी कर रहे हैं क्योंकि इसमें बैंकिंग सहायकों और जो मैनेजर की सैलरी है लगभग फिफ्टी परसेंट का डिफरेंस है, तो उसको सॉर्ट आउट करने के लिए इसका विरोध भी किया जा रहा है। पर ये जहां तक है लागू हो जाएगा, ठीक है। सोलहवां वेतन समझौता जो है वो जनरली लागू होगा, कभी ना कभी होगा, दो महीने में, चार महीने में, पांच महीने में कुछ डिले हो सकता है, बाकी लागू होगा ये। इसको लगने के बाद, लेकिन यहां जो है एक टेक्निकल इश्यू ये है कि ये सभी बैंकों में लागू नहीं होगा। मतलब जो लोग पहले पंद्रहवें की तनख्वाह ले रहे हैं, लगभग आधे बैंक पंद्रहवें की ही लेंगे। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसकी शर्तें ऐसी है कि भाई पिछले तीन साल से अगर कोई बैंक प्रॉफिट में है, वही ये सोलहवां समझौता लेगा। और सोलहवां समझौता लेने से मैनेजर की तनख्वाह पे लगभग पच्चीस से तीस हजार रुपए का फर्क पड़ जाएगा और जो असिस्टेंट है उसके आठ हजार से दस हजार रुपए तनख्वाह बढ़ जाएगी। लेकिन ये सब बैंकों में नहीं बढ़ेगी, ये बात आप ध्यान रखना। इसलिए जो इसकी प्रेफरेंस भरो, मैं आपको वीडियो बनाऊंगा, इसके बाद ही आप प्रेफरेंस भरना, ठीक है ना, क्योंकि आपको जानकारी होती नहीं है, आप अपना नजदीकी बैंक देख लेते हैं। कई बैंक ऐसे हैं जैसे भरतपुर ccb है और जो दो, दौसा में तो खैर लग गया, पर भरतपुर ccb ऐसी है जहां अभी बहुत पिछड़ा हुआ मामला है। अभी कुछ समय पहले उनके सेटलमेंट लगा है, वो बारहवें की वेतनमान की तनख्वाह ले रहे थे, यानी, यानी कि वहां और दूसरे बैंकों में तनख्वाह में फर्क देखा जाए तो बहुत ज्यादा था। तो इसीलिए आप लोग जो फॉर्म भरो बहुत सावधानी से फॉर्म भरना, किसी से पूछ के भरना, तसल्ली से कि कहां कहां हमें वेतन ज्यादा मिल जाएगा। क्योंकि आप नौकरी किस लिए करना चाह रहे हैं, आप पैसे के लिए नौकरी करना चाह रहे हैं। अब एक बात बताओ, अगर आपको पैसा ही नहीं मिले, आदमी शुरुआत में जब नौकरी लगना चाहता है तो उसका मन यह रहता है कि मुझे चाहे बाहर विदेश में नौकरी लगा दो, एक बार लगा दो। उसके बाद में उसका दिल करता है कि यार मैं इंडिया में आ जाऊं, इंडिया में आने के बाद दिल करता है यार राजस्थान में आ जाऊं, राजस्थान में आने के बाद लगता है यार घर के बगल में एक बैंक खोल दी जाए और वहां मेरी पोस्टिंग दे दी जाए। तो आपकी सारी समस्याएं हैं ये नौकरी लगने के बाद में आएंगी, तो इससे पहले आप ध्यान रखना कि भाई आप फॉर्म भरो तो बहुत तसल्ली से, बहुत सोच समझ के, मेरा वीडियो देखने के बाद ही भरना आप फॉर्म, ठीक है। मैं आपको संपूर्ण डिटेल दूंगा इसकी पूरी एकदम। ये बैंकिंग असिस्टेंट है, नॉन टीएस, ये टीएसपी एरिया जो है बारह, वहां ग्यारह पोस्ट है इसकी। आवेदन शुल्क की अगर बात करें हम लोग तो आवेदन शुल्क जो आपको दिया हुआ है वो चार सौ रुपए अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए है, दिव्यांगजन के लिए भी यही है, और छह सौ रुपए जो है ओबीसी और अति पिछड़ा वर्ग के लिए है, ठीक है। सामान्य वर्ग की भी यही है फीस। अब सबसे मेन चीज जिस पर हम लोग बात करने जा रहे हैं कि साहब इनका सिलेबस क्या होगा, तो देखो तीनों ही सीनियर मैनेजर हो और मैनेजर हो, चाहे कंप्यूटर प्रोग्रामर हो, चाहे बैंकिंग असिस्टेंट हो, सबके जो क्वेश्चंस आएंगे वो दो सौ, दो सौ क्वेश्चन आएंगे और दो दो सौ नंबर का ही पेपर होगा, ठीक है। <clears throat> इंग्लिश सीनियर मैनेजर इंग्लिश आएगी, मैथ आएगी, रीजनिंग आएगी, जीके आएगी राजस्थान की। मेन बात इसमें यही है कि ये बैंक का पेपर है, ये कंडक्ट भी आईबीपीएस ही करवाएगा, ठीक है, लेकिन इसमें राजस्थान की जीके आएगी। ऐसा बैंक का कोई पेपर नहीं होता जिसमें राजस्थान की जीके आती है, ये एकमात्र पेपर है जिसमें बैंक की जीके, राजस्थान की जीके आती है। कंप्यूटर की नॉलेज आएगी, अकाउंटेंसी आएगी और राजस्थान कोऑपरेटिव एक्ट आएगा। ये क्या है इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे बाद में, ठीक है। कहां से आपको पढ़ना है सब चीजें मैं आपको बता दूंगा। कंप्यूटर प्रोग्रामर की अगर बात करें तो उनके पांच चीजें आएंगी, इंग्लिश आएगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी, रीजनिंग आएगी, जीके आएगी राजस्थान की, और प्रोफेशनल नॉलेज। प्रोफेशनल नॉलेज से मतलब है कंप्यूटर की नॉलेज, क्योंकि आपका कंप्यूटर प्रोग्रामर है, आपका काम ही कंप्यूटर से संबंधित होगा, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं। अब बारी आती है बैंकिंग असिस्टेंट, सबसे ज्यादा जो पोस्ट है उसकी बात करते हैं हम लोग।
तो इसमें आपको इंग्लिश दिख रही है तीस नंबर की तो, और मैथमेटिक्स के 40 क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग के 40 क्वेश्चन आएंगे, यानी कि 80 नंबर ये दो पार्ट आपके कवर करने वाले हैं, ठीक है। जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान 30 नंबर राजस्थान की जीके आएगी, 25 नंबर कंप्यूटर के आएंगे, अकाउंटेंसी आएगी 25 नंबर की, और आपके कोऑपरेटिव एक्ट, सबसे बढ़िया बात यह है कि कोऑपरेटिव एक्ट के ओनली 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। तो इस तरीके से कुल मिला के आपके 200 नंबर का पेपर होगा, 120 मिनट आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत शानदार नौकरी है। अगर मैं कहूं इस दुनिया में सबसे बढ़िया बैंक की कोई नौकरी है तो मैं कहूंगा कि आप कोऑपरेटिव बैंक में आ जाइए, क्योंकि काम बहुत ज्यादा नहीं है आपके पास और सैलरी बहुत अच्छी है। अगर आज की डेट में अगर कोई यहाँ बैंकिंग सहायक लगता है तो ये मान के चलिए अगर दो एक साल उसने यहाँ बिता दिए, दो साल का प्रोबेशन होता है, वो मैनेजर के लिए भी है, बैंकिंग असिस्टेंट के लिए भी है। अगर उसने दो साल बिता दिए तो उसकी सैलरी जो दो साल बाद होगी वो बयालीस से पैंतालीस हजार होगी। और अगर आप मैनेजर बने हैं तो आपकी तनख्वाह बहत्तर से लेके और अस्सी हजार रुपए तक होगी, पिचहत्तर से अस्सी हजार रुपए तक होगी दो साल बाद। तो बहुत जबरदस्त जॉब है, ठीक है। सिलेबस की अगर बात करें तो इंग्लिश में इसने सीनियर सेकेंडरी और माध्यमिक लेवल का बताया है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए बताया है कि all India nationalised bank officers और क्लरिकल लेवल एग्जाम, मतलब जो आईबीपीएस करवाता है वैसा ही पेपर आएगा। इसने कुछ नहीं दिया क्या आएगा क्या नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या क्या आएगा, इसके क्वेश्चन ज्यादा आएंगे, सब चीजें बताऊंगा मैं आपको। वही सीन रीजनिंग का है, वही सीन न्यूमेरिकल एबिलिटी का है। जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान में इसने कुछ चीजें दी है, इसमें भी सब कुछ दे दिया है इसने कि general interest, awareness, major economic, social, political और ज्योग्राफिकल कल्चर जो है वो सारी चीजें। कंप्यूटर में इसका पूरा एडवर्टीजमेंट जो है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप वहां से देख लेना इसको। अकाउंटेंसी जो है वो syllabus of pass course standard और राजस्थान कोऑपरेटिव एक्ट जो है ये पूरा है, इसके बारे में मैं आपको बाद में बता दूंगा। कोऑपरेटिव एक्ट बहुत भारी चीज नहीं है, ठीक है। सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा तो मैं आपको बता देता हूं कि ये केवल एक एग्जाम होगा, इसके आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। मेरिट बैंक वाइज बनेगी आपकी, मतलब आपको प्रेफरेंस बढ़नी होगी, मैं कौन से बैंक में लगना चाहता हूं या लगना चाहती हूं, उस बैंक में आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपसे केवल एक बार एग्जाम दिलवा लिया फिर मर्जी से पोस्टिंग देवे ना, पहले आपको प्रेफरेंस बढ़नी होगी इसके लिए, ठीक है। तो केवल एक एग्जाम है, इसके अलावा कोई टाइपिंग वाइपिंग नहीं है, डायरेक्ट आपका सिलेक्शन है, कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं है। पे एंड ये है, इसमें मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि इसका पेमेंट कितना रहेगा। पेमेंट बहुत जबरदस्त रहेगा और मैं तो कह रहा हूं बेरोजगारी में सबसे पहले एक गवर्नमेंट जॉब मिलना जरूरी है, पेमेंट तो मिलेगा ही नौकरी करेंगे तो। एज जो है वो इसके 18 से 40 साल रखी गई है, तो पोस्ट जो, जो फॉर्म आने वाले हैं वो भी अच्छे खासे आएंगे, ये बात आप मान के चलिए। अच्छा खासा कंपटीशन होगा और अच्छी खासी नौकरी है, बढ़िया नौकरी है, शानदार नौकरी है।
ये एडवर्टीजमेंट की मेन मेन बातें थी। इसने कहा द एग्जामिनेशन, ये जो एग्जाम होगा वो कहां कहां होगा, तो देखो अजमेर में होगा, अलवर में होगा, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा, सीकर, गंगानगर और उदयपुर। कहीं भी हो एग्जाम, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इन्होंने मेंशन कर दिया कि सब ये नौ जगह है जहां जहां एग्जाम होना है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो भाई ये इन्होंने ग्रेड पे दी है, लेकिन ये ग्रेड पे रिवाइज हो जानी है कई बैंकों की, ठीक है ना। इसने कहा है कि भाई जैसे अजमेर की बात करें हम तो बैंकिंग असिस्टेंट सत्रह हजार सत्तर से स्टार्टिंग होगी बेसिक, ये सत्रह हजार सत्तर से ना होके और अब पच्चीस नौ सौ बीस के आसपास होगी ये, यानी लगभग छब्बीस हजार और उस पर चालीस परसेंट डीए। तो बहुत अच्छी खासी जो है सैलरी होने वाली है, शानदार सैलरी होने वाली है सोलहवें समझौते में। बैंकिंग असिस्टेंट की नहीं होगी, लेकिन जो मैनेजर्स हैं उनकी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये सारी चीजें थी इसमें। ये इनके कोड दिए हुए हैं, मैं आपको बता दूंगा कि कौन से आपको सीरियल वाइज कैसे भरना है, कौन सी ccb प्रॉफिट में है, कहां आपको वेतन ज्यादा मिलेगा। मतलब नौकरी आप ccb में ही करोगे, cooperative bank में ही करोगे, लेकिन तनख्वाह का बहुत फर्क रहेगा, ठीक है। तो आराम से तसल्ली से इसको फॉर्म को भरना है आपको। बस ये सारी चीजें थी इसमें। ये आज का वीडियो था। अगर आपका कोई डाउट हो, कोई क्लेरिफिकेशन आपको चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, मैं आपके सारे डाउट्स का समाधान कर दूंगा, ठीक है। और टाइम टू टाइम इसकी वीडियो आती रहेंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत इंपॉर्टेंट वो जो भर्ती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस दौर में जब हर एग्जाम CET से हो रहा है, ये बिना CET के एग्जाम है, तो बड़ा काम का है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.